मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। अब पंखों से कुछ नहीं होता मेरे दोस्त, हौसलों से उड़ान होती है। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका अपना चैनल Aryan study centre में। फ्रेंड्स, आज हम लोग क्लास टेन का बिहार बोर्ड का मैथ किताब से प्रश्नावली 8.1 का एक से पाँच तक के सवालों को हल करेंगे और बहुत ही आसानी पूर्वक हल करना सीखेंगे फ्रेंड्स। तो आप भी चाहते हैं कि इन सवालों को आप अच्छे से समझ जाए तो आप हमारे वीडियो पर शुरू से अंत तक बने रहें। क्या करते हैं? हाँ तो फ्रेंड्स, यह जो प्रश्नावली है त्रिकोणमिति से संबंधित प्रश्नावली है, तो पहले इसके बेसिक कंसेप्ट को समझ लेते हैं, उसके बाद सवालों को हल करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर हम एक समकोण त्रिभुज बनाते हैं। इसका नाम हमने दे दिया ए, बी और सी। इस ए बी सी त्रिभुज में बी समकोण है और समकोण त्रिभुज के सामने वाली भुजा फ्रेंड्स कर्ण कहलाती है, जिसको इंग्लिश में एच से दिखाते हैं, हाइपोटेनियस कहते हैं। अब लंब और आधार है, तो ये जो भुजा है लंबी खड़ी है, लंबवत भुजा है, इसको हम लोग कहेंगे लंब, जिसको इंग्लिश में पी से दिखाते हैं, परपेंडिकुलर कहते हैं। और इस भुजा का नाम है आधार, जिसको इंग्लिश में बी से दिखाते हैं, बेस कहते हैं। अब फ्रेंड्स, आप एक बात याद रखिएगा कि कर्ण कभी बदलता नहीं है, कर्ण हमेशा फिक्स होता है, लेकिन लंब और आधार बदलते रहते हैं। तो इस त्रिभुज में ही मैं आपको समझा देता हूं कि मान लीजिए अगर सी को हम कोण मानते हैं, तो यदि सी को कोण मानेंगे तो इसके सामने भुजा ये होगी, तो ये लंब हो जाएगा और ये आधार हो जाएगी। लेकिन जब ए को कोण मानेंगे फ्रेंड्स, तो ए को कोण मानेंगे तो कोण के सामने वाला भुजा ये लंब हो जाएगा और ये आधार हो जाएगी। यही लंब और आधार इस आधार पर बदलते हैं। तो अभी फ्रेंड्स हमारा ये लंब है, ये आधार है और ये कर्ण है। मैंने आपको बस ये समझाने के लिए लिखा था, इसको अभी हम लोग मिटा देते हैं। नोट में लिख लीजिए फ्रेंड्स, कोण के सामने वाली भुजा लंब होती है। नोट दो, ये एक था, समकोण के सामने वाली भुजा हमेशा कर्ण होती है।
ये दो नोट फ्रेंड्स आप हमेशा याद रखिएगा इन सवालों को बनाने के लिए, समझने के लिए। अब फ्रेंड्स हम लोग समझ लेते हैं कि त्रिकोणमिति में छह त्रिकोणमितीय अनुपात होता है, वो कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले sine theta, cos theta, tan theta. Sine theta का उल्टा होता है friends cosec theta, cos theta का उल्टा सेक थीटा, टेन थीटा का उल्टा कॉट थीटा। अब एक इंग्लिश में फार्मूला इसका फ्रेंड्स, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो इस आधार पे साइन थीटा का मान हो गया पी बट्टा एच, कोस थीटा का बी बट्टा एच, टेन थीटा का पी बट्टा बी, और कोट इसका उल्टा हो जाएगा बी बट्टा पी, सेक उल्टा हो जाएगा एच बट्टा बी और कोसेक उल्टा हो जाएगा एच बट्टा पी। तो ये रहा फ्रेंड्स त्रिकोणमिति का जो बेसिक कंसेप्ट। उसके बाद चलते हैं हम लोग सवाल की तरफ, एक एक करके सवालों को हल करेंगे। हाँ तो फ्रेंड्स हम लोग का प्रश्नावली 8.1 का सवाल नंबर एक है। तो सबसे पहले हम लोग सवाल को पढ़ लेते हैं। त्रिभुज एबीसी में जिसका कोण बी समकोण है, ए बी बराबर 24 सेंटीमीटर और बी सी 7 सेंटीमीटर है, निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम यहाँ पर एक समकोण त्रिभुज बनाएंगे। चलिए समकोण त्रिभुज बना लेते हैं। इसका नाम दे दिया हमने ए, बी कह रहा है कि समकोण है यानी ये बी हो जाएगा और ये सी। ए बी भुजा कह रहा है कि 24 सेंटीमीटर, अर्थात ये 24 सेंटीमीटर हो गया। बी सी भुजा 7 सेंटीमीटर, ये 7 सेंटीमीटर है। तो हमें निम्नलिखित का मान ज्ञात करना है। तो फ्रेंड्स हमें मान ज्ञात करने के लिए भुजा की तीनों लंबाई हमें पता होनी चाहिए, लेकिन इसमें भुजा की दो ही लंबाई पता है, एक पता नहीं है। तो उसको हम लोग कैसे पता करेंगे? तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या दिया है। सबसे पहले फ्रेंड्स देखिए कि ये बी समकोण है और समकोण के सामने वाली भुजा कर्ण होती है। इसका मतलब फ्रेंड्स एसी भुजा इसमें कर्ण है और ए को यदि हम फ्रेंड्स मान लेते हैं कोण तो ये लंब हो जाएगा और ये आधार। सी को कोण मान लेंगे तो ये लंब और ये आधार हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें तो फ्रेंड्स ए सी निकालना है, कर्ण निकालना है। तो लिखेंगे पाइथागोरस, पाइथागोरस प्रमेय से, फ्रेंड्स यदि वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो पर लाइक कमेंट करते चले। पाइथागोरस प्रमेय से फ्रेंड्स हमें एसी निकालना है, यानी कर्ण निकालना है, तो एसी बराबर under root A B square plus B C square. उसके बाद अंडर रूट ए बी का मान देखिए कितना है, चौबीस, चौबीस का वर्ग हो जाएगा प्लस बी सी का सात, सात का वर्ग। उसके बाद फ्रेंड्स चौबीस का वर्ग कर दीजिए तो चौबीस का वर्ग होता है पाँच सौ छिहत्तर प्लस सात का वर्ग उनचास, इन दोनों को जोड़ देना है तो पाँच सौ छिहत्तर और उनचास हो जाएगा छः सौ पच्चीस, और छः सौ पच्चीस का वर्गमूल होता है फ्रेंड्स पच्चीस, पच्चीस गुणा पच्चीस बराबर पच्चीस। तो देखिए एसी की लंबाई कितनी निकल गई, पच्चीस सेंटीमीटर। तो एसी हो गया हमारा पच्चीस सेंटीमीटर। जब हमें त्रिभुज की तीनों भुजा पता चल गया फ्रेंड्स, तो अब हम साइन ए कोस ए आराम से निकाल सकते हैं। तो चलिए एक एक करके निकालते हैं। तो सबसे पहले साइन ए, तो फ्रेंड्स पहला हमें निकालना है साइन ए का मान और कोस ए का। तो जब ए निकालेंगे यानी ए को हम कोण मानेंगे फ्रेंड्स, जब इसको हम कोण मानेंगे तो हमारा लंब हो जाएगा बी सी। तो यहाँ पहले लिख लेते हैं लंब बराबर सात सेंटीमीटर और ये आधार हो जाएगा, तो आधार बराबर चौबीस सेंटीमीटर और कर्ण यहाँ पच्चीस सेंटीमीटर हमारा निकला हुआ है। अब साइन ए का मान निकालना है हमें, तो साइन ए बराबर हो जाएगा लंब बटा में कर्ण। तो लंब है फ्रेंड्स बी सी बटा कर्ण है ए सी। बी सी का मान देखिए दिया है सात, ए सी का मान है पच्चीस, तो पहला मान निकल गया। दूसरा कोस ए का मान निकालना है, तो कोस ए बराबर होता है आधार बटा में कर्ण। तो आधार देखिए क्या है, ए बी, कर्ण ए सी। ए बी का मान कितना है चौबीस, ए सी का मान है पच्चीस। तो ये दूसरा आंसर हो गया कोस ए का। अब हम लोग चलते हैं साइन सी और कोस सी का मान प्राप्त करते हैं। अब friends sine C cos C का मान निकालना, अब यानी हमें सी को कोण मानना है। तो जब फ्रेंड्स सी को कोण मानेंगे तो इसके सामने वाला अब ये लंब हो जाएगा और ये आधार हो जाएगा। तो यहाँ हम लिख लेते हैं लंब चौबीस आधार सात, और फ्रेंड्स कर्ण तो हमेशा फिक्स रहता है, वो नहीं बदलता है। तो साइन सी का मान हो जाएगा साइन सी बराबर, फार्मूला वही होगा लंब बटा कर्ण, यानी लंब बटा कर्ण, तो लंब बटा में कर्ण। लेकिन यहाँ पे अब देखिए लंब बदल जाएगा, अब लंब हमारा क्या हो गया है ए बी, बटा में कर्ण ए सी, ए बी का मान है चौबीस, ए सी है पच्चीस। पहला आंसर निकल गया। दूसरा कॉस सी, कॉस सी का देखिए आधार बटा में कर्ण, आधार देखिए अब आधार हो जाएगा बी सी बटा में कर्ण ए सी, बी सी है सात, कर्ण है पच्चीस। तो दूसरा आंसर भी हमारा निकल गया। तो इस तरह से फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर एक कंप्लीट हो गया। अब क्वेश्चन नंबर दो, दूसरा सवाल है फ्रेंड्स, आकृति 8.13 में टेन पी और कोट आर का मान ज्ञात करना है और ये आकृति फ्रेंड्स आपके किताब में दिया हुआ है, ये आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ जो दिया मैंने लिख लिया, पी क्यू का मान 12 सेंटीमीटर दिया है, पी आर तेरह सेंटीमीटर, क्यू आर का मान पता नहीं है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम इस सवाल में क्यू आर का मान ज्ञात करेंगे। तो क्यू आर ज्ञात करने के लिए हमें क्या करना होगा, तो देखिए यहाँ समझ लीजिए ये समकोण त्रिभुज है और इसके सामने का भुजा ये कर्ण है, यानी पी आर जो भुजा है फ्रेंड्स वो कर्ण है। तो लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से क्यू आर निकालना है हमें, क्यू आर बराबर under root P R square minus P Q का स्क्वायर। कर्ण से हम पी क्यू घटा देंगे तो क्यू आर हमें पता हो जाएगा। तो पी आर यहाँ पर है फ्रेंड्स तेरह, तेरह का वर्ग माइनस पी क्यू बारह, बारह का वर्ग, तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर माइनस बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस। अब एक सौ उनहत्तर से चौवालीस घटा देंगे फ्रेंड्स तो नौ से चार घटेगा पाँच, यहाँ बचा छः, छः से चार घटा देंगे दो, एक से घटा कुछ नहीं, तो पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल होता है फ्रेंड्स पाँच। तो यहाँ पे हम ऋणात्मक नहीं ले सकते क्योंकि किसी भी भुजा का, किसी भी त्रिभुज का भुजा जो है ऋणात्मक नहीं हो सकता है, इसलिए यहाँ पर हमारा Q बराबर हो जाएगा प्लस पाँच। अब हमें फ्रेंड्स इसका मान ज्ञात करना है तो लिखेंगे टेन पी। अब टेन पी निकाल लेते हैं सबसे पहले। तो देखिए टेन पी बोला है, यानी हमको पी कोण मानना होगा। तो जब इसको कोण मानेंगे फ्रेंड्स तो इसके सामने वाली भुजा ये लंब हो जाएगी और ये निकला है कितना पाँच, तो ये लंब हो गया और ये आधार हो गया। तो हमें पता है कि टेन का मान होता है लंब बटा आधार, तो लंब हमारा है पाँच, आधार है बारह। उसी तरह कोट आर निकाल लेंगे तो कोट का होता है आधार बटा लंब, आधार देखिए अब यहाँ पे कोट आर कह रहा है, तो जब आर को हम कोण मानेंगे तो इसके सामने वाली भुजा ये लंब हो जाएगी और ये आधार हो जाएगा। तो आधार ये हो गया, तो आधार कितना है पाँच और लंब कितना हो जाएगा बारह, पाँच बट्टा बारह। तो अब इसका मान लिख सकते हैं tan P minus cot R, tan P देखिए पाँच बट्टा बारह माइनस आधार कोट आर कितना है पाँच बट्टा बारह। तो यहाँ पे आप इसको काट भी सकते हैं, काट दीजिएगा तो जीरो आ जाएगा, या आप लघुत्तम लेकर भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो बारह बारह का लघुत्तम बारह ही होगा, पाँच माइनस पाँच होगा इक्वल टू जीरो बट्टा पाँच, सॉरी इक्वल टू जीरो बट्टा बारह इक्वल टू जीरो, ये आंसर हो गया। तो सवाल नंबर दो भी कंप्लीट हो गया फ्रेंड्स। तीसरा सवाल है, यदि साइन ए बराबर तीन बटा चार तो कोस ए और टेन ए का मान परकलित कीजिए। फ्रेंड्स इसमें साइन ए बराबर तीन बटा चार दिया हुआ है और हमें कोस ए और टेन ए का मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहले जो दिया है फ्रेंड्स उसको लिख लेते हैं, साइन ए बराबर तीन बट्टा चार, और हमें पता है कि साइन का होता है लंब बटा कर्ण, तो यहाँ लंब हो जाएगा तीन, लंब बराबर तीन, कर्ण बराबर चार। तो हमें क्या निकालना है फ्रेंड्स, इसमें आधार निकालना है, क्योंकि आधार यहाँ दिया हुआ नहीं है। तो पाइथागोरस प्रमेय से, प्रमेय से आधार बराबर अंडर रूट कर्ण स्क्वायर माइनस लंब स्क्वायर। कर्ण सोलह, सॉरी कर्ण चार है फ्रेंड्स, तो चार का वर्ग माइनस लंब तीन है, तीन का वर्ग, चार का वर्ग सोलह, तीन का वर्ग हो गया नौ, सोलह से नौ घटा देंगे तो बचेगा अंडर रूट सात। तो आधार निकल गया फ्रेंड्स अंडर रूट सात। अब हमें क्या करना है, कोस ए का मान ज्ञात करना है। तो कोस ए बराबर कोस का होता है आधार बट्टा कर्ण, आधार बट्टा में कर्ण। तो आधार देखिए कितना निकला है, रूट सात बटा कर्ण चार है, यानी रूट बट्टा सात इसका आंसर हो गया। उसके बाद है टेन ए, तो टेन का होता है लंब बटा आधार, लंब है तीन, आधार निकला है रूट सात। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हर में परिमेय में आगे संख्या, तो हम क्या करेंगे कि इसका परिमेयकरण कर देंगे हर का, तो तीन बटा रूट सात गुणा रूट सात बटा में रूट सात, तो ये हो जाएगा तीन रूट सात बटा, अब देखिए रूट सात रूट सात को गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, सिर्फ सात हो जाएगा, रूट हट जाएगा, तो टेन ए का मान हो गया तीन रूट सात बटा में सात। तो फ्रेंड्स इस तरह से सवाल नंबर तीन भी कंप्लीट हो गया। और फ्रेंड्स यदि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा, पसंद आ रहा हो तो वीडियो पर लाइक कमेंट करते हुए चले। चौथा सवाल है फ्रेंड्स, यदि पंद्रह कोट ए बराबर आठ हो तो साइन ए और सेक ए का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले फ्रेंड्स जो दिया है उसको लिख लेते हैं, पंद्रह कोट ए बराबर आठ, तो यहाँ हो जाएगा कोट ए बराबर आठ बटा में पंद्रह। और पता है फ्रेंड्स हमें कि कोट का मान कोट बराबर होता है आधार बटा लंब, तो, तो आधार हो गया यहाँ आठ और लंब हो गया पंद्रह। तो एक त्रिभुज बनाकर हम इसको समझ लेते हैं। मान लीजिए ए बी और सी ए त्रिभुज है, तो आधार आठ हो गया, लंब पंद्रह और ये कर्ण है जो कि हमें पता नहीं है, कर्ण निकालना है फ्रेंड्स। तो पाइथागोरस प्रमेय से प्रमेय से लिखेंगे कर्ण बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। लंब है फ्रेंड्स पंद्रह प्लस आधार आठ, पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस प्लस आठ का चौंसठ, दोनों को जोड़ देंगे तो हो जाएगा अंडर रूट दो सौ नवासी, दो सौ नवासी का वर्गमूल होता है फ्रेंड्स सत्रह। तो कर्ण हमारा हो गया सत्रह। हमें निकालना क्या है, साइन ए और सेक ए, तो लिख लेंगे साइन ए, और हमें पता है कि साइन ए बराबर होता है लंब बटा कर्ण, लंब बटा में कर्ण। तो लंब यहाँ कितना है पंद्रह, कर्ण कितना निकला सत्रह, यानी पंद्रह बटा सत्रह ये आंसर हो गया। दूसरा है सेक ए, तो सेक, सेक का होता है कर्ण बटा आधार, कर्ण है सत्रह और आधार निकला है आठ, आधार पहले से दिया हुआ है फ्रेंड्स, सत्रह बटा आठ, ये दूसरा का आंसर हो गया। इस तरह से फ्रेंड्स आपका प्रश्न नंबर चार भी कंप्लीट हो चुका है। अब चलते हैं लास्ट सवाल पाँच के तरफ। अब तो फ्रेंड्स पांचवा सवाल है हम लोग का, सेक थीटा बराबर तेरह बटा बारह हो तो अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात परकलित कीजिए। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम जो दिया लिख लेते हैं, सेक थीटा बराबर तेरह बटा बारह और सेक थीटा बराबर होता है कर्ण बटा आधार। तो कर्ण हो गया हमारा यहाँ पे तेरह और आधार बारह। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दो दिया हुआ है, कर्ण और आधार दिया है, लंब नहीं पता है, तो त्रिभुज बनाकर समझ लेते हैं। त्रिभुज से भी मान लीजिए ए बी सी हमने एक समकोण त्रिभुज बनाया जिसमें ये सी कर्ण भुजा है, क्योंकि ये समकोण के सामने वाली भुजा है, तो ये तेरह सेंटीमीटर हो गया और आधार मान लीजिए बी सी आधार है, ये बारह सेंटीमीटर। लंब नहीं दिया, हमें लंब निकालना है, तो लंब निकालने के लिए लिखना पड़ेगा फ्रेंड्स हमें पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से लंब बराबर अंडर रूट कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर। कर्ण कितना है फ्रेंड्स तेरह, तेरह का वर्ग माइनस आधार कितना है बारह, बारह का वर्ग, तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर माइनस बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस। एक सौ उनहत्तर से एक सौ चौवालीस घटा देंगे फ्रेंड्स तो बचेगा पच्चीस और पच्चीस का वर्गमूल होगा पाँच। तो देखिए लंब भी हमें पता चल गया फ्रेंड्स, लंब कर्ण और आधार तीनों पता चल गया फ्रेंड्स। तो आओ हमें बोला है कि सभी त्रिकोणमितीय अनुपात, तो सेक थीटा का दिया हुआ है, एक एक करके हम निकाल लेंगे। तो इसको निकालने से पहले फ्रेंड्स हम फार्मूला लिख लेते हैं, sine cos theta tan theta, cosec theta sec theta cot theta. अब पहला होता है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो साइन थीटा निकालना है फ्रेंड्स, तो साइन थीटा बराबर हो जाएगा पी बट्टा एच, पी बट्टा एच, पी का मतलब लंब, एच का मतलब कर्ण। तो लंब देखिए कितना है पाँच, कर्ण तेरह, पहला का हो गया पाँच बट्टा तेरह। दूसरा कॉस थीटा निकालेंगे तो बी बट्टा एच, बी बट्टा एच का मतलब बी का मतलब आधार, आधार दिया हुआ है बारह, एच कर्ण है तेरह। दूसरा का भी आंसर निकल गया। तीसरा है फ्रेंड्स टेन थीटा, इसका होता है लंब बट्टा सॉरी पी बट्टा बी, तो पी मीन्स लंब बटा आधार, तो लंब देखिए कितना है पाँच, आधार है बारह, पाँच बट्टा बारह, इसका भी निकल गया। चौथा है कोसेक सॉरी कॉट का निकाल लेते हैं यहीं पर, कॉट थीटा बी बट्टा पी, बी बट्टा पी, तो इसका उल्टा हो गया तो इसको उल्टा कर दीजिए बारह बट्टा पाँच, कॉट थीटा का हो गया। उसके बाद सेक थीटा का निकला हुआ है, कोसेक थीटा का एच बट्टा पी, एच बट्टा पी, तो देखिए साइन थीटा का उल्टा है पी बट्टा एच का उल्टा एच बट्टा पी, तो इसको उल्टा कर दीजिए तेरह बट्टा पाँच। तो देखिए बाकी सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों का मान हम लोगों ने यहाँ पे बहुत आसानी से निकाल लिया। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम लोगों ने प्रश्नावली 8.1 का एक्सरसाइज 8.1 का हम लोगों ने एक से पाँच तक के सवालों को बहुत ही आसानी पूर्वक और सरल ढंग से हल किया है। तो फ्रेंड्स यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो, अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कमेंट अवश्य करें और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।